नमस्कार छात्रों, आज हम कबीर की साखी पाठ का अध्ययन आरंभ करने जा रहे हैं, जो कक्षा 10 के पाठ्यक्रम में लगा हुआ है। मैं डॉक्टर रवि, सहायकाचार्य ऋषिकुल संस्कृत महाविद्यालय गुरुग्राम से। आइए आज हम जो संत कबीर जी हुए हैं उनके द्वारा रचित पाठ की पाठ जो है उसका अध्ययन करने जा रहे हैं। उनके द्वारा लिखे हुए दोहे बहुत ही प्रसिद्ध हुए हैं, जो जन जन की जुबां पर रटे हुए थे, जिन्हें गाना, सुनाना, बोलना, कहना सबको बहुत ही प्रिय लगता था। ऐसा ही एक दोहा हम देखते हैं, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोए, जो मन खोजा आपना, मुझसे बुरा न कोए। तो देखिए कितनी सुंदर बात यहाँ कबीर जी ने कही है कि इस संसार में जब मैं बुरा व्यक्ति ढूँढने चला या बुरा इंसान ढूँढने चला तो मुझे कोई भी व्यक्ति बुरा नहीं मिला। और जब मैंने अपना अन, जो अपनी अंतरात्मा है उसको टटोला तो मुझे ज्ञात हुआ कि मुझसे बुरा कोई नहीं है। तो इस प्रकार के ये सुंदर दोहे कहते हैं। आइए पाठ प्रवेश सबसे पूर्व कबीर जी का परिचय हम देखेंगे। कबीर का जन्म तेरह सौ अठानवे में काशी में हुआ। माना जाता है गुरु रामानंद के शिष्य कबीर ने 120 वर्ष की आयु पाई। जीवन के अंतिम कुछ वर्ष मगहर में बिताए और वहीं चीर निंद्रा में ये लीन हो गए। कबीर का आविर्भाव ऐसे समय में हुआ आविर्भाव उदय, जब राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक क्रांतियाँ अपने चरम पर थी। कबीर क्रांतिदर्शी कवि थे। उनकी कविता में गहन सामाजिक चेतना प्रकट होती है। उनकी कविता सहज ही मर्म को छू लेती है। एक और धर्म के ब्रह्मांड आडंबरों, यहाँ आडंबर होगा, आडंबरों पर उन्होंने गहरी और तीखी चोट की। आडंबर कहते हैं दिखाव, दिखावा करना। तो उस पर उन्होंने बहुत ही गहरी चोट की। तो दूसरी ओर आत्मा परमात्मा के विरह मिलन के भावपूर्ण गीत गाए। कबीर शास्त्रीय ज्ञान की अपेक्षा अनुभव ज्ञान को अधिक महत्व देते थे। शास्त्रीय ज्ञान कहते हैं जो शास्त्र इत्यादि में लिखा हुआ है, उसे वो उतना महत्व नहीं देते थे जितना महत्व वो अनुभव ज्ञान को देते थे कि खुद अगर ठोकर खाएँगे तभी आपको ज्ञान होगा कि किस प्रकार से बचकर चलना है।
उनका विश्वास सत्संग में था और वे मानते थे कि ईश्वर एक है, वह निर्विकार और अरूप है। कबीर की भाषा पूर्वी जनपद की भाषा थी। उन्होंने जन चेतना और जन भावनाओं को अपने सुबह और साखियों के माध्यम से जन जन तक पहुंचाया। आइए अब इसके उपरांत हम पाठ में प्रवेश किस प्रकार से करना है वो देखते हैं। साखी शब्द साक्षी शब्द का ही तद्भव रूप है। तद्भव तत्सम आप समझते होंगे, तत्सम कहते हैं जो संस्कृत के समान हिंदी में प्रयोग होने वाले शब्द हैं, और तद्भव शब्द वो होते हैं जो थोड़े बहुत परिवर्तन के साथ हिंदी में प्रयोग होते हैं। तो साक्षी जो ये जो ये अक्षय शब्द है, क्षय शब्द है, इसको ख यहाँ पर हो गया है, बस इतना ही बदलाव हुआ है, इस कारण से ये तद्भव शब्द है। साक्षी शब्द साक्ष्य से बना है। किससे बना है? साक्ष्य से, जिसका अर्थ होता है प्रत्यक्ष ज्ञान। यह प्रत्यक्ष ज्ञान गुरु शिष्य को प्रदान करता है। संत संप्रदाय में अनुभव ज्ञान की ही महत्ता है, शास्त्रीय ज्ञान की नहीं। कबीर का अनुभव क्षेत्र विस्तृत था। कबीर जगह जगह भ्रमण कर प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त करते थे। अतः उनके द्वारा रचित साखियों में अवधी, राजस्थानी, भोजपुरी और पंजाबी भाषाओं के शब्दों का प्रयोग स्पष्ट दिखाई पड़ता है। इसी कारण इनकी भाषा को पचमेली खिचड़ी कहा जाता है। कबीर की भाषा को सधुक्कड़ी भी कहा जाता है। याद रखेंगे ये शब्द सधुक्कड़ी जो कबीर हुए हैं उनकी भाषा को कहा जाता है। साखी वस्तुतः दोहा छंद ही है, जिसका लक्षण तेरह और ग्यारह के विश्राम से चौबीस मात्रा और अंत में जगण होता है। प्रस्तुत पाठ की साखियाँ प्रमाण है कि सत्य की साक्षी देता हुआ ही गुरु शिष्य को जीवन के तत्व ज्ञान की शिक्षा देता है। यह शिक्षा जितनी प्रभावपूर्ण होती है उतनी ही याद रह जाने योग्य भी। आइए अब जो कबीर द्वारा रचित दोहे हैं उनका हम अर्थ समझते हैं। तो सबसे प्रथम दोहा है, ऐसी बाणी बोलिए मन का आपा खोए, अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। आपा कहते हैं अहंकार को। तो कबीर जी यहाँ पर कह रहे हैं कि हमें ऐसी वाणी बोलनी चाहिए, ऐसी वाणी को महत्व देना चाहिए जो अर्थात जो मन का आपा खोए, जो मन है उसके अहंकार को मिटा दे, उसके अहंकार को नष्ट कर दे। अपना तन शीतल करे औरन को सुख होए। अपना तन मतलब अपना जो शरीर है, अपनी जो आत्मा है, उसको भी वो सुख दे पहुंचाए, शीतल करे, सुख पहुंचाए, औरन को भी सुख होए, और जो उस वाणी को सुन रहा है उन्हें भी सुन के आनंद आए। अर्थ एक बार देख लेते हैं। कबीर दास जी इस साखी के माध्यम से वाणी के महत्व को बताना चाहते हैं। वे कहते हैं कि मनुष्य को ऐसी वाणी का प्रयोग करना चाहिए जिससे अपने मन का अहंकार मिट जाए और सुनने वाले को भी अच्छा लगे। मीठी वाणी से शत्रु भी मित्र बन जाते हैं, कटु वाणी से मित्र भी शत्रु बन जाते हैं। अतः हमें अच्छी वाणी का प्रयोग करना चाहिए। अगला देख लेते हैं दोहा इनका। कस्तूरी कुंडली बसई मृग ढूंढे बन माही, ऐसे घटी घटी राम है दुनिया देखे नाही। कस्तूरी कहते हैं एक सुगंधित पदार्थ होता है जो एक मृग की नाभि में विद्यमान रहता है। तो कस्तूरी कुंडली बसई, कस्तूरी कुंडली कहते हैं नाभि में बसी हुई है, किसके? मृग के। और मृग क्या करता है? ढूंढे बनमाही, उसे वन के अंदर, वन के अंदर ढूंढता रहता है। ऐसे घटी घटी राम है, और इसी प्रकार घट घट में राम विद्यमान है, दुनिया देखे नहीं, परंतु जो दुनिया है वो उन्हें नहीं ढूंढती, नहीं ढूंढ पाती, उनसे अभिज्ञ रहती है। आइए अब इसका अर्थ एक बार पढ़ लेते हैं। अज्ञानतावश एक हिरण कस्तूरी को पाने के लिए वन वन में भटकता रहता है, पर वह कस्तूरी उसकी नाभि में विद्यमान रहती है। देखिए, जो हिरण होता है उसकी नाभि में कस्तूरी विद्यमान रहती है और उसे बहुत ही सुंदर उसकी सुगंध आती है, तो वो सोचता है कि ये सुगंध कहाँ से आ रही है, इस कारण से वो वन वन में उसे ढूंढता रहता है, परंतु उसे ये ज्ञात नहीं होता कि ये जो खुशबू है, ये जो सुगंध है, ये तुम्हारे अंदर से ही आ रही है। तो इस प्रकार इसका कितना सुंदर यहाँ उदाहरण देते हुए कबीर जी कह रहे हैं कि उसी प्रकार ईश्वर भी मनुष्य के हृदय में विद्यमान है, परंतु मनुष्य अज्ञानता के कारण उसे अलग-अलग स्थानों में ढूंढता रहता है।
तो इस प्रकार से इस दोहे में जो राम नाम है, उसको जो राम है प्रभु, वो हमारे मन में ही विद्यमान है। इस प्रकार यहाँ कबीर जी कह रहे हैं। देखिए, यहाँ पर हमने चित्र भी दिखाया है मृग का और ये उसके जो नाभि है उसमें रहने वाली कस्तूरी का चित्र है। अगला दोहा देख लेते हैं। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही। सब अंधियारा मिटी गया जब दीपक देखा माही। अर्थात यहाँ पर जो कबीर जी हैं वो कहते हैं कि जब मैं था, मुझमें जब अहंकार था, तब तब हरि नहीं, मेरे हृदय में ईश्वर नहीं थे। अब हरि है मैं नहीं, परंतु अब मैंने जो प्रभु हैं उनके, उनको अपने मन में बैठा लिया है और मेरे अहंकार को मैंने मिटा दिया है तो अब मैं ना ही मतलब अहंकार मेरा मिट गया है। सब अंधियारा मिट गया। अब जो मेरे मन का जो सब अंधियारा था वो मिट गया। जब दीपक देख्यो माही, जब मैंने भगवान रूपी दीपक का दीदार किया, उनका दर्शन किया। आइए अर्थ एक बार जान लेते हैं। कबीर कहते हैं, जब तक मुझमें अहंकार था, तब तक मेरे हृदय में ईश्वर का निवास नहीं था। जब मैंने ज्योति रूप दीपक अपने मन देखा तो अज्ञानी रूप अहंकार मिट गया। अब मेरे हृदय में ईश्वर का निवास है, इसलिए अहंकार नहीं है। आइए अगला दोहा देखते हैं। सुखिया सब संसार है, खाई अरु सोवे। दुखिया दास कबीर है, जागई अरु रोवे। यहाँ पर कबीर जी कहते हैं कि इस ये पूरा जो संसार है वो सुखी है, सुखिया सब संसार है, खाए अरु सब सोए, और स्वयं के लिए कार्य करते हैं, खाते हैं और सोते हैं। दुखिया दास कबीर है, दुखी इस संसार में जो है वो कौन है? दास कबीर है। जागे अरु रोवे, और वह वियोग होने के कारण, प्रभु से वियोग होने के कारण दिन रात जागता है, अरु रोवे और रोता है। तो आइए इसका अर्थ पढ़ लेते हैं। कबीर कहते हैं कि इस संसार में लोग सुखी हैं, सुखी सब संसारा।
संसार दूसरों के बारे में नहीं सोचते, खाए अरु सोवे, स्वयं के लिए कमाते हैं, खाते हैं और सोते हैं। दुखी तो ईश्वर का दास है, दुखिया दास कबीर, ईश्वर का दास कबीर है। जागे अरु रोवे, जो ईश्वर के वियोग के कारण दिन रात जागता है और रोता है। तो यहाँ पर जो कबीर अपने ऊपर बात कहते जरूर हैं, लेकिन वो जो सच्ची श्रद्धा रखने वाले व्यक्ति हैं, जो ईश्वर को समझने वाले हैं, जानने वाले हैं, वो अपने नाम के साथ उन सबको निहित करते हैं। इस बात को मन में रखेंगे। अगला दोहा देखते हैं। बिरह भुवगम तन बसई, मंत्र न लागई कोई, राम वियोगी ना जीवे, जीवे तो बोरा होई। देखिए कितना सुंदर दोहा है। यहाँ पर कबीर जी कहते हैं कि बिरह रूपी सांप प्रवेश तन बसई, भुवगम जो सांप है वो क्या करता है, मन में प्रवेश कर जाता है, जिसके मन में प्रवेश कर जाता है। मंत्र न लागे कोई, उसके कोई मंत्र काम नहीं करता। राम वियोगी ना जीवई, अर्थात जो ईश्वर के वियोग में रहने वाला व्यक्ति है वो ईश्वर के बिना नहीं जी पाता। जीवे तो बारा बावरा होए, और जी जीतता भी है तो वो बोरा हो जाता है, पागल हो जाता है। अर्थ एक बार पढ़ लेते हैं। कबीर कहते हैं कि जिसके शरीर में विरह रूपी सांस सांप प्रवेश कर जाता है उस पर किसी प्रकार का मंत्र का प्रभाव नहीं पड़ता। जिस प्रकार विरह से तड़पता हुआ सांप किसी के नियंत्रण में नहीं आता, उसी प्रकार ईश्वर के वियोग में घुलने वाला व्यक्ति भी जीवित नहीं रह सकता। अगर जीवित रहता है तो पागलों जैसा जीता है, अर्थात वह ईश्वर के प्रेम में पागल होकर सांसारिक मोह माया त्याग देता है और लोगों को पागल जैसा लगता है। इस प्रकार यहाँ पर कबीर जी कह रहे हैं। आइए अगला दोहा देखते हैं। अगला दोहा है, निंदक नेड़ा राखिए, अग्नि कुटी बंधाई, बिन साबण पानी बिना निर्मल करे सुभाई। यहाँ कबीर जी कह रहे हैं निंदक नेड़ा राखिए, अर्थात जो आपका निंदक है, आपकी निंदा करने वाला है, हमें वो हमेशा अपने पास रखना चाहिए। अग्नि कुटी बधाई, अर्थात अपने आंगन में ही उसकी कुटिया बंधवा देनी चाहिए। बिन साबण पानी बिना निर्मल करई सुभाई, और वो बिना साबुन पानी के, बिना साबुन पानी के आपके जो आत्मा है उसको वो निर्मल कर देता है, आपकी गलतियों को सुधार देता है। इस प्रकार का इसका अर्थ है। अर्थ एक बार पढ़ लेते हैं। कबीर कहते हैं कि मनुष्य को हमेशा अपनी निंदा करने वाले को अपने पास रखना चाहिए। अगर हो सके तो उसके लिए अपने आप अपने घर के समीप एक छोटा घर बनाकर देना चाहिए। कबीर के अनुसार निंदक ही हमारा सच्चा हितैषी होता है। निंदक की निंदा सुनकर हम अपनी गलतियों को सुधार सकते हैं, अर्थात आत्म सुधार कर सकते हैं। हम निंदक के बिना पानी और साबुन से अपना स्वभाव को निखार सकते हैं। तो देखिए कितनी सुंदर बात यहाँ पर कबीर जी ने कही है। आगे देखते हैं। पोथी पड़ी पड़ी जग मुआ, पंडित भया न कोई, एकई अक्षर प्रेम पीव का पढ़े सुपंडित होई। देखिए कितनी सुंदर बात कही है। अर्थात पोथी कहते हैं जो ग्रंथ है हमारे, उनको पढ़ पढ़ जग मुआ, अर्थात उनको पढ़ पढ़ के जग पागल हो गया। लेकिन पंडित भया न कोई, कोई भी ज्ञानी व्यक्ति नहीं बन पाया। एक ही अक्षर प्रेम पीव का, एक ही अक्षर प्रेम का जिसने पढ़ लिया वही पंडित बन गया है। तो अर्थ एक बार पढ़ लेते हैं। कबीर कहते हैं कि इस संसार के लोग सारी पुस्तकें पढ़ पढ़कर थक गए और संसार से चले भी गए, फिर भी ज्ञानी न बन सके। और एक अक्षर प्रेम का जो पढ़ ले, अर्थात प्यार का वास्तविक रूप पहचान ले, वो तो वह पंडित हो जाता है, अर्थात ज्ञानी बन जाता है। देखिए यहाँ पर जो कबीर जी हैं उन्होंने एक अक्षर प्रेम का कितना सुंदर उसकी व्याख्या की है कि वास्तव में जिसने सच्चे प्रेम को जान लिया वही पंडित बन जाता है, ज्ञानी बन जाता है। आगे देखते हैं। हम घर जालिया अपनो लिया मुराड़ा हाथी, अब घर जालो तास का जे चले हमारे साथी। यहाँ कबीर जी कह रहे हैं कि हम घर जालिया अपना, अर्थात मैंने अपना घर जला लिया। लिया मुराड़ा हाथी, मुराड़ा कहते हैं मसाल को, अपने हाथ में मसाल लेकर। अब घर जालो तास का जे चले हमारे साथी, अब मैं उसका घर जलाऊंगा जो हमारे साथ चलेंगे या हम मेरे साथ चलने वाले हैं, मेरे भक्ति मार्ग पर चलने वाले हैं। तो यहाँ पर ईश्वर भक्ति में विलीन होकर कबीर जी कह रहे हैं कि मैंने ईश्वर भक्ति में सांसारिक वासनाओं को सबको नष्ट कर दिया। घर जलाने का मतलब घर जलाना नहीं है, जो सांसारिक वासनाएँ होती हैं, जैसे माता प्रेम, पुत्र प्रेम, पिता प्रेम, जितनी भी वासनाएँ होती है, जितनी भी आपकी लालसाएँ हैं कि ये प्राप्त हो जाए, वो मिल जाए, ऐसा मैं बन जाऊँ, तो वो सब, उन सबको उन्होंने जला दिया, नष्ट कर लिया, मसाल अपने हाथ में लेकर ऐसा वो कह रहे हैं। इसका अर्थ देख लेते हैं। कबीर कहते हैं कि मैंने ईश्वर भक्ति से जलती मसाल लेकर अपना घर जला डाला, अर्थात ईश्वर भक्ति से मैंने सांसारिक वासनाएँ नष्ट कर दी। अब जो भक्त मेरे साथ भक्ति मार्ग पर चलने को तैयार हों, मैं उनका घर भी जला डालूँगा। अर्थात भक्तों के मन में जो सांसारिक वासनाएँ हैं उन्हें मैं नष्ट कर दूँगा। तो इस प्रकार से यहाँ कबीर जी कह रहे हैं। इसी के साथ पाठ पूर्ण होता है। आपका धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी इस प्रकार की वीडियो का लाभ उठा सकें। मैं डॉक्टर रवि, सहायकाचार्य ऋषिकुल संस्कृत महाविद्यालय गुरुग्राम से। अगर किसी प्रकार की कोई समस्या आए तो आप कमेंट में को कमेंट करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।